Hello everyone, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास एर्थ का चैप्टर नमबर टू, एक्सरसाइस 2.2 Question is, solve the following linear equations First question, x upon 2 minus 1 by 5 equal to x upon 3 plus 1 by 4 तो इसको करने का तरीका है कि जो भी हमारे denominators हैं दोनों साइड उनका LCM लेना है और पूरी equation को उस LCM से multiply करना है हम LCM ले लेते हैं 2, 5, 3, 4 का दोनों साइड जो भी numbers हैं उन सबका LCM लेना है 2, 5, 3, 4 2, 1, the 2 2, 2, the 4 2, 1, the 2, 3, 1, the 3, 5, 1, the 5, 5, 3, the 15, 15, 2, the 30, 32, the 60 तो इसका LCM कितना है 60 denominator का LCM है 60 तो हम दोनों साइड बोद साइड को 60 से multiply करेंगे 60 अब ब्रैकेट को ओपन करेंगे यह 60 इस ब्रैकेट के बाहर है तो 60 दोनों टर्म्स को अंदर multiply होगा 60 इंटू X अपॉन 2 फिर माइनस 60 इंटू 1 बाई 5 इकुल टू यहां पे भी ब्रैकेट ओपन होगा 60 इंटू X by 3 plus 60 इंटू 1 बाई 4 अब 2 बाई 2 2 30 इंटू 5 इंटू 5 3 इंटू 3 3 20 इंटू 60 4 15 इंटू 60 30 X minus 12 equal to 20 X plus 15 अब like terms को एक साथ करेंगे 30 X और 20 X like terms है तो 30 X 20 X है अहां पे plus हो रहा है वहां जागे minus हो जाएगा minus 12 और 15 like terms है constants है इनकों एक साथ कर लेंगे minus 12 वहां जाके plus 12 हो जाएगा transpose हो के 30 X minus 20 X 10 X 15 plus 12 27 तो answer क्या जाएगा X equal to 27 by 10 now next question है question number second N by 2 minus 3 N by 4 plus 5 N by 6 equal to 21 इसको भी सेम denominators जो भी है 2, 4, 6 उनका LCM लेंगे और पूरी equation से LCM को multiply करेंगे 2, 4, 6 इसका LCM 2, 1s are 2 2, 2s are 4 2, 3s are 6 2, 1s are 2, 3 3, 1s are 3 LCM आजाएगा 3, 2s are 6 6, 2s are 12 12 is our LCM आएँ 12 उससे बोच साइट्स multiply करेंगे 12 into N by 2 minus 3 N by 4 plus 5 N by 6 equal to 12 into 21 दोनों साइट हमने 12 से multiply कर लिया अब ब्राकेट को open करेंगे 12 सभी टर्म से multiply होगा 12 into N by 2 minus 12 into 3 N by 4 plus 12 into 5 N by 6 12 into 21 2 1s are 2 2 6s are 12 4 1s are 4 4 3s are 12 6 1s are 6 6 2s are 12 6 N minus 9 N plus 2 5s are 10 N equal to 21 into 12 21 into 12 2 1s are 2 2 to the 4 1 to the 1 1s are 1 1 to the 2 5 2 52 2 2 2 अच्ग अच्ग मिल्टिप्ले करतेएं बोद साइटस क्यूंकि हमारा डिनॉमिनिटर्स उस वज़े से कैंसल हो जाएंगे हमारी एक्वेशन सिंपल हो जाती है जिसमें डिनॉमिनिनिटर्स नहीं है तो हम इसको easily solve कर सकते हैं अब 6n-9n यह हो जाएगा minus 3n plus 10n equal to 252 minus 3n plus 10n इसको solve करेंगे तो यह हो जाएगा 7n equal to 252 n equal to 252 by यह 7 यहाँ multiply हो रहा है वहाँचे दिवाइड हो जाएगा 7 3s are 21 4 carry 7 6 are 42 so our n equal to 36 n equal to 36 is our answer अब next question है x plus 7 minus 8x upon 3 equal to 17 upon 6 minus 5x by 2 इसमें हम क्या करेंगे इसमें भी same जिन भी जो भी denominators है जैसे यहाँ पर 3 है इस साइट पर 6, 2 इन सब कालसियम लेंगे 2 1s are, 2 3s are, 3 1s are, 3 2s are, 6 तो हैसे हम 6 आया है 6 से बोट साइट से बोट साइट से बोल्टिप्लाइ करेंगे 6 into x plus 7 minus 8x upon 3 equal to 6 into 17 upon 6 minus 5x by 2 अब 6 को जो भी तीन टर्म्स है, x 7 minus 8x by 3 तीनों से मल्टिप्लाइ करेंगे 6x plus 6, 7 सा 42 minus 6 into 8x by 3 यहाँ पी भी 6 into 17 by 6 minus 6 into 5x by 2 6x plus 42 minus 3 1s are, 3 2s are, 6 6, 6 cancel हो गया, 2 1s are, 2 3s are तो 2 8s are, 16x equal to 17 minus 3 5s are, 15x यहाँ पे, अब यह equation simplify हो गई, denominators eliminate हो गई, अब हम क्या करेंगे, like terms जो भी है, जैसे यहाँ पे x वाली यह term है, यह है, यह है, इनको इकठा करेंगे 6x minus 16x, यह हो जाएगा minus 10x, और की minus 15 वहाँ के add हो जाएगा यह plus हो रहा है, 42 वहाँ जाके minus हो जाएगा minus 10 plus 15, यह हो जाएगा, 5, 5x और यहाँ पे plus 17 minus 42, तो 42, 17, 5, 3, यह हो गया, 1, minus 25x हो जाएगा 5 नीचे जाके divide हो जाएगा, तो x equal to minus 5, x equal to minus 5 is our answer Now question number 4, इसको solve करने का easy भी क्या है, 5 यहाँ पे divide हो रहा है वहाँ जाके multiply हो जाएगा, तो 5 into x minus 5, 3 यहाँ पे divide हो रहा है, उस साइट जाके multiply हो जाएगा 3 into x minus 3, अब brackets को open करना है, 5x minus 5, 5 is our 25 हो जाएगा 3x minus 3, 3 is our 9, 5x, यह 3x यहाँ plus का है, वहाँ जाके minus का हो जाएगा minus 9, यह minus 25 है यहाँ के plus का हो जाएगा, 5x minus 3x, 2x, यह हो जाएगा 16, x equal to 16 by 2, 2 1s are 2, 2 8s are 16, x equal to 8, x equal to 8 is our answer इसको भी सेम जो भी denominators हैं, उनके LC हम लेते हैं 3, 3, 4, 3, 2, 2, 2s are 4, 2, 1s are 2, 3, 1s are 3, 3, 2s are 6, 6, 2s are 12, 12 इसकाल सी है मैं multiply करेंगे पूरी equation को, 12, 3t minus 2 upon 4, 12, 2t plus 3 upon 3, equal to 12, into 2 upon 3 minus 12t यहां पर 4, 1s are 4, 4, 3s are 12, 3, 1s are 3, 3, 4s are 12, 3, 1s are 3, 3, 4s are 12, bracket open करेंगे, 3, 3s are 9t minus 3, 2s are 6 हो जाएगा, यहां पर bracket open करेंगे, 4, 2s are 8t minus into plus minus minus 4, 3s are 12 हो जाएगा, 4, 2s are 8, minus 12t, जो है 90 minus 80, यहां t रहा जाएगा, minus 6 minus 12, 12 minus 18, equal to 8, minus 12t, यहां पर लाइक टम्स को एकठा कर लो, t, यह 12 वहां जाके add हो जाएगा, equal to 8, यह minus 18 वहां जाके plus हो जाएगा, यहां पर 13t, 18 and 8, 26, t equal to 26, यह 13 यहां के divide हो जाएगा, 13, 1s are 13, 2s are, t equal to 2, lgm लेंगे, 2 और 3 का, 2, 3 का lgm होता है, 6, तो 6 से whole equation को multiply करेंगे, of 6 m minus 6 into m minus 1 by 2, 6 into 1, 6 minus 6 into m minus 2 by 3, यहां पर 6 1s are, 6, 2 1s are, 2 3s are, 3 1s are, 3 2s are, 6 m minus, bracket खोलेंगे, 3 m minus 3 into minus 1 plus 3, 6, यहां पर भी bracket open करेंगे, minus 2 m minus 2 into minus 2 plus 4, 6 and minus 3 m plus 3, 6 and 4, 10 minus 2 m, लाइक टर्म्स को एक साथ लाएंगे, 3 m minus 2 m, यहां पर हो जाएगा, 3 m minus 2 m, यहां पर हो जाएगा, 3 m minus 2 m, यहां पर हो जाएगा, अब exercise में next part है, simplify and solve the following linear equations, question number 7, 3 into t minus c equal to 5 into 2t plus 1, यहां पर ब्राखिट ओपन करेंगे, 3 into t, 3t minus 3 into 3, 9, यहां पर 5 into 2, 10t plus 5, ब्राखिट लाइक टर्म्स को एक साथ करिए, 3t, 10t वहां जाके minus हो जाएगा, minus 9 वहां जाके plus हो जाएगा, 3t minus 10 minus 7t, 14, 14 by minus 7, 7 1s are 7 2s are, t equal to minus 2, question number 15, y minus 4, minus 2 into, y minus 9 plus 5 into, y plus 6, तो यहां पर सभी, टर्म्स में ब्राखिट खोलेंगे, 15 into y, 15y, minus 15 into 4, 60, minus 2 into y, 2y, यह minus 2, minus 9, minus 2 into minus 9, plus 18, 5 into y, 5y, plus 5 into 6, 30, लाइक टर्म्स एक साथ करेंगे, 15y minus 2, y यह हो जाएगा, 13y, 13y plus 5y, 18y, minus 60 plus 18, यह हो जाएगा, minus 42 plus 30, minus 42 plus 30 हो जाएगा, minus 12, equal to 0, तो 18y, minus 12 वहां जाएगे, plus हो जाएगा, y equal to 12 by 18, 2, 6 is 12, 2, 9 is 18, 3, 2 is 6, 3, 3 is 9, y equal to 2 by 3, यह हमारा अन्सर, नम्हर 9, 3 into 5z minus 7, minus 2 into 9z minus 11, equal to 4 into 8z minus 13, minus 17, इसमें भी हम ब्राकेट्स ओपन करेंगे, यह हो जाएगा, 3 into 5z, minus 3, 7 सा, 3 into 7, यहां पर क्या हो जाएगा, minus 2 into 9z, यहां पर, 4 into 8z, minus 4 into 13, minus 17, 3 5s are 15z, minus 3 7s are 21, minus 2 9s are 18z, minus into minus plus 2 11s are 22, 4 8s are 32z, minus 13 into 4 52, minus 17, लाइग टर्म्स को एक साथ करिए, 15z, minus 18, then minus 3z, minus 21, plus 22, plus 1, 32z, minus 17, minus 69, minus 3z, यह वहां जाके minus को हो जाएगा, 32z, minus 69, minus 1 हो जाएगा यहां के, 1, यह हो जाएगा, minus 35z, minus 70, minus minus cancel हो जाएगा, z equal to 70 by 35, 35 1 था, 35 2 था, z equal to 2 is your answer, इसमें क्या करेंगे, पहले, 0.25 क्या होता है, वो देख लेते हैं, 0.25 का मतलब है, 25 अपॉन 100, यह 100 कैसे आया, 1s, 10s, 100, 100, पे पॉइंट था, तो पॉइंट हटा के नीचे, 100 आया, 25 1s था, 25 4s, तो 0.25 को हम 1 by 4 भी लिख सकते हैं, और 0.05 को क्या लिख सकते हैं, फ्राक्शन में, यह हो जाएगा, 5 अपॉन 100, 5 1 था, 5 20 था, तो 0.05 को हम 1 by 20 भी लिख सकते हैं, 0.25 को 1 by 4, और 0.05 को 1 by 20, इसको हम लिख सकते हैं, 1 by 4, 4 f minus 3, इसको हम लिख सकते हैं, 1 by 20, 10 f minus 9, अब जो भी डिनॉमिनेटर्स हैं, उनका लिख सकते हैं, 4 और 20 गाल्सियम 20 होगा, 20 से बोच साइट्स मल्टिप्लाइ करो, 20 अपॉन 4, 4 f minus 3, 20 अपॉन 20, 10 f minus 9, 4 1 था, 4 5 था, 20 20 था, अब ब्रैक्ट्स को उपन कर लो, 5, 4 था, 20 f minus, 5, 3 था, 15, यहाँ पे, 10 f minus 9, like terms को एक साथ करिए, 20 f, यह minus हो जाएगा, 10 वहाँ जाके, equal to minus 9, यह 15 यहाँ जाके, plus हो जाएगा, 20 f minus 10 f, 10 f होगा, equal to 15 minus 9, यहाँ जाएगा, 6, f equal to 6 by 10, इसको हम लिख सकते है, 0.6, यह f equal to 0.6 आपका answer है, so I hope आपको यह exercise समझाई होगी, thank you.